हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कारक के बारे में, ठीक है, कि और एग्जाम्पल के साथ समझेंगे अभी और पेपर में किस तरह से पूछे जाते हैं, क्या-क्या चीज़ें पूछे जाती हैं, साथ में हम इसके डिस्कशन करेंगे, ठीक है। उससे पहले अगर चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और वीडियो को लाइक भी जरूर कीजिएगा, ठीक है। तो कारक देखते हैं, कारक का मतलब क्या होता है, ठीक है। वाक्य में जिसके द्वारा क्रिया की सिद्धि हो उसे कारक कहते हैं, ठीक है। इसके लिए कहा गया है कि क्रियाजनकत्वम कारकत्वम, ठीक है, कि जो क्रिया की सिद्धि करता हो उसे कहते हैं कारक कहते हैं। एक तरह से इस तरह समझ सकते हैं, जो आपको बोलचाल में सहयोग करे, एक दूसरे से बातचीत में अपना सहयोग दे, शब्दों के माध्यम से, वाक्य के माध्यम से, उसे हम क्या कहते हैं, कारक कहते हैं, ठीक है। किसी वाक्य में क्रिया के संप्रदान में सहायता करने वाले को कारक कहते हैं, ठीक है। जो क्रिया से संप्रदान में सहायता करने वाला होता है उसे क्या कहते हैं, कारक कहते हैं, ठीक है। कारक छह होते हैं, मेन अच्छे तरह से कारक छह होते हैं, ठीक है। एक जो दो संबोधन और क्या कहते हैं जो तीन वाले होते हैं, मतलब एक संबोधन होता है हे राम हे राम वाला, उसको हम अभी आगे बात कर लेंगे। एक श्लोक आपको मिल जाएगा, इसे वो याद कर सकते हैं, या आप कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान अधिकरण, ठीक है। मेन अधिकतर जगह यही पूछे जाते हैं और संबंध का भी प्रयोग काफ़ी जगह होता है, ठीक है। तो मेन तरह छह ही होते हैं, कर्ता कर्म करण, कर्ता कर्म च करणम संप्रदानम तथैव च अपादान अधिकरणम, ठीक है, इत्याहु कारकाणि षष्ठ इति, ठीक है। ये छह है और ये छह है बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये आप क्या कहते हैं श्लोक याद कर सकते हैं या फिर आप सीधे सीधे इसको याद कर सकते हैं। छह सिंपल ये, कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान अधिकरण, ठीक है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब आप सोच रहे हो, आज आप देखते हैं कि इसकी पहचान कैसे करेंगे, कि कर्ता की हम पहचान कैसे करेंगे, कि शब्दों के माध्यम से आपने बोला कि सर शब्दों में हमारा सहयोग करता है, हम जान गए, ठीक है, परंतु हम ये कैसे जानेंगे कि कि इसमें कर्ता है या कर्म है, करण है, संप्रदान अपादान, ये कैसे जानेंगे, ये तो हमें आपने बताया नहीं, तो कोई बात नहीं, उसका भी इलाज हमारे पास है, ठीक है। तो देखो विभक्ति कितनी होती हैं, सब सात विभक्तियाँ होती हैं, संबोधन एक आठवां होता है, ठीक है। तो विभक्ति को आप बस आठ ही है तो आपको पता ही है, विभक्ति को साइड में करते हैं। अब आते हैं कारक और कारक की पहचान पे, ठीक है। तो कारक को इसे जैसे लिखा हुआ है, कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान संबंध, संबंध अधिकरण संबोधन, ठीक है। विभक्ति के अनुसार एक दो तीन चार पाँच ऐसे लिख के याद करिएगा, विभक्ति तो आपको याद ही होगी ऐसे ही एक दो तीन चार। तो कारक जो होता है, जहाँ पर आपको शब्दों में ने दिख जाए वहाँ क्या हो जाएगा, कर्ता हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे एरो लगाना चाहिए था, मैं एरो लगाना भूल गया हूँ, आप लोग लगा लीजिएगा। और नोट्स अगर नहीं बनाए हुए हैं तो प्लीज़ इससे सिंपल नोट्स आपको नहीं मिलेगा, बना लीजिए आप नोट्स, इस बहुत ही कार्यरत है, इसीलिए इसमें बहुत सिंपल तरीके से आपको लिखा गया जो सारी चीज़ें एक साथ होगी, ठीक है। अभी आगे एग्जाम्पल भी आएंगे जो आपको अधिकतर जगह पूछे जाते हैं, ठीक है। अब देखो क्या होता है, तो जहाँ पर भी आपको शब्दों में क्या दिख जाए, ने दिख जाए, तो वहाँ क्या हो जाए, कर्ता, कर्ता लिख जाए। जहाँ पे आपको को दिख जाए वहाँ पे क्या लगाएंगे, कर्म लगाएंगे, ठीक है। जहाँ पे आप करण, करण दिख जाए, करण को देखो, अब सॉरी, जहाँ पे आपको कर्ता, कर्ता की पहचान कैसे होगा, ने, शब्दों में ने दिख जाए तो कर्ता ने, ऐसे याद करो, ठीक है। जैसे याद कैसे करना है, कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा संपादन के लिए, अपादान से अलग होने के लिए, संबंध का के की रा रे री, अधिकरण में पै पर, संबोधन हे और संबोधन को ज़्यादा याद करने की जरूरत नहीं है, याद करना है कर्ता ने कर्म को करण से के द्वारा, इस तरह से, ठीक है। पहले कारक, फिर एक कारक, फिर पहचान, फिर दूसरा कारक, फिर दूसरा पहचान, इस तरह से याद करिए, ठीक है। तो जहाँ आपको शब्दों में ने दिखेगा वो कहाँ हो जाएगा, कर्ता हो जाएगा। जहाँ पे आपको शब्दों में को दिखेगा वो क्या हो जाएगा, कर्म हो जाएगा। जहाँ पे आपको शब्दों में के द्वारा या से द्वारा, कि से के द्वारा हो रहा है, किसी के द्वारा हो रहा होगा तो उसे करण हो जाएगा। जहाँ पे शब्दों में किसी के लिए हो रहा होगा तो आप क्या लिखेंगे, संप्रदान होगा, वहाँ जान जाना संप्रदान कारक है, ठीक है। जहाँ पे से अलग, जैसे पेड़ से पत्ते गिरते हैं, ठीक है, तो पेड़ से क्या हो रहा है, अलग हो रही हैं चीज़ें, पेड़ से फल गिरता है तो वहाँ क्या हो जाएगा, अपादान हो जाएगा, ठीक है। मैं उसके लिए फूल लाया हूँ, के लिए आ रहा है तो क्या हो जाएगा, संप्रदान हो जाएगा, ठीक है। मैं राजू के द्वारा, मैं राजू के द्वारा पेन ला, मैं राजू के द्वारा ये काम को संपन्न किया, के द्वारा आ रहा है तो क्या हो जाएगा, करण के आ जाएगा, ठीक है। मैंने राम, मैंने राजू को पेन दिया, को आ रहा तो कर्म हो जाएगा, ठीक है। राजू ने कर्म किया तो क्या हो जाएगा, कर्ता हो जाएगा। इस तरह से याद करिए। अब शब्दों के माध्यम से आगे हम एग्जाम्पल भी देख लेंगे विभक्ति के अनुसार। जैसे आपने मैंने भी बताया कि विभक्ति को सिर्फ आप इतना रखिए कि आठ विभक्ति है, कर्ता कर्म करण संप्रदान, ऐसे लिख लीजिए, ठीक है। अब कल कारक का के की रा रे री, संबंध जो होता है ना उसमें का के की रा रे री आ जाता है, वो एग्जाम्पल में मैं आपको समझाऊंगा। अधिकरण में मैं प पर आ जाता है, वो भी हम एग्जाम्पल में समझेंगे। संबोधन तो आपको ज़्यादा समझने की ज़रूरत नहीं, हे ओ अरे हो जाता है ये, इसको आप रखें। जैसे चोट वोट लग जाती है या फिर एकाएक कोई चीज़ निकल रही है बोलने के लिए, तो वो क्या आ जाता है, संबोधन में आ जाता है, ठीक है। अब हम विभक्ति, वचन और कारक और कारक की पहचान सभी चीज़ें एक साथ करेंगे। अगर ये आपने नहीं लिखा है तो अभी भी बता रहा हूँ, आप लिख लीजिए, आपको ऐसी चीज़ें बहुत कम ही देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। अगर मिल रही हैं तो बहुत अच्छा है, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रिक जितना भी आपको समझ आता है समझिए, ज़्यादा बेहतर रहेगा, ठीक है। और हमें भी बताइएगा अगर कहीं मिलता है तो, क्योंकि हमें भी जागरूकता होती है चीज़ों को देखने की। देखो विभक्ति होती है प्रथमा, द्वितीया, तृतीया, चतुर्थी, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी। राम धातु रूप आपने याद होगा, आकारांत में आ जाता है राम। इससे पहले भी मैंने जो वीडियो बनाई थी राम पे, अगर वो देखा होगा तो ये चीज़ें आपको देख के ही समझ आ गई, ठीक है। एक वचन में क्या होता है, रामा हो जाता है, द्विवचन में रामो हो जाता है, बहुवचन में रामा हो जाता है, ठीक है। प्रथमा विभक्ति में ये एक वचन, बहुवचन, द्विवचन जो है रेड रेड में है जो, उसे थोड़ा देखिए, ठीक है। तो प्रथमा विभक्ति राम में क्या हो जाता है, राम का प्रथमा विभक्ति क्या हो जाता है, राम रामो रामा हो जाता है। द्वितीय विभक्ति रामम रामो रामा रामान हो जाता है। तृतीय विभक्ति में रामेण रामाभ्याम राम हो जाता है। चतुर्थी में क्या हो जाता है, रामाय रामाभ्याम रामेभ्य हो जाता है। पंचमी में रामात रामाभ्याम रामेभ्य हो जाता है। सप्तमी में षष्ठी में क्या हो जाता है, रामस्य रामयो रामाय रामे रामयो रामेशु हे रामय हे रामो हे रामा।
विभक्ति याद करने का मैंने तरीका बताया था, एक वचन में देखेंगे तो मनायता से आपको देखने को मिल जाएगा, जिसने मेरी पुरानी वीडियो देखी होगी वो तो याद कर लिया होगा। द्वितीय विभक्ति रामो रामो रामाभ्याम रामाभ्याम रामयो रामयो, ठीक है। बहुवचन में रामा रामान रामय रामेभ्य रामेभ्य दो जगह आ जाता है, रामाण रामेश हो जाता है, ठीक है। ये तो आपको याद कर लिया। अब आप बोल रहे हैं कि सर आपने कहा था कि कर्ता में जहाँ ने दिख जाए तो वहाँ क्या हो जाता है, शब्दों में जहाँ ने दिख जाए तो वहाँ कर्ता मतलब किसी के ने उसका कार्य किया तो क्या हो जाता है, वहाँ कर्ता हो जाता है। तो वहाँ देखो कर्ता का उपयोग कैसे किया जाएगा, देखो जैसे राम ने कोई कार्य किया, अगर एक राम है, ठीक है, राम ने कोई कार्य किया, देखो जैसे मैं अब ब्रैकेट वाला देखो, ठीक है, अब ब्रैकेट वाला देखो, अब ब्रैकेट प्रथमा विभक्ति में देखो राम रामो राम में, ठीक है, तीनों वचन में देखो जहाँ पर एक राम है वहाँ क्या हो जाएगा, राम हो जाएगा। राम जहाँ एक राम ने कार्य किया है वहाँ रामा हो जाएगा। जहाँ दो रामों ने कार्य किया है द्वितीय विभक्ति में देखिए, ठीक है, दो वचन में देखिए, दो द्वितीय विभक्ति नहीं द्विवचन में जहाँ पे दो रामों है वहाँ पे क्या हो जाएगा, जहाँ पे दो राम कार्य कर रहे हैं, दो रामों ने कार्य किया या दो राम ने कार्य किया तो वहाँ क्या हो जाएगा, रामो हो जाएगा। बहुवचन का आप देखिए जहाँ पर बहुत सारे राम ने, जहाँ पे दो से अधिक राम ने कार्य किया वहाँ क्या हो जाएगा, रामा हो जाएगा। इसी तरह से सभी चलता है। द्वितीय विभक्ति में देखेंगे तो अब देखो प्रथमा विभक्ति में क्या होता है, कर्ता होता है, द्वितीय विभक्ति में कर्म होता है, तृतीय विभक्ति में करण होता है। इसीलिए मैंने बोला था कि क्रम से याद करिए, ठीक है, कारक को क्रम से याद करिए, कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान संबंध अधिकरण संबोधन। ये नहीं कि कर्ता के बाद अब संप्रदान आ गया अपादान आ गया, नहीं, ऐसा नहीं, ठीक है। इस क्रम में याद कीजिए, प्रथमा विभक्ति द्वितीय विभक्ति एक से आठ तक और कर्ता कर्म करण संप्रदान एक से आठ तक, ठीक है, तभी आपको समझ में आएगा, ठीक है। इसी तरह से आप देख लीजिए, देखिए द्वितीय विभक्ति में क्या हो जाएगा, दो राम, दो राम, राम को पेन दिया तो क्या हो जाएगा, रामम हो जाएगा, ठीक है। दो रामों, दो रामों को जहाँ होगा वहाँ रामय हो जाएगा, बहुत सारे राम होंगे जहाँ पे वहाँ रामन हो जाएगा, द्वितीय विभक्ति, द्वितीय विभक्ति में, ठीक है। तृतीय विभक्ति में किसी के द्वारा क्या हो, तृतीय विभक्ति में क्या हो जाता है, करण होता है। करण में क्या आ जाता है, से के द्वारा कार्य किया जाता है। प्रथमा विभक्ति में ने कार्य करता है, वो कार्य करता है, दूसरा में को कार्य करता है, ठीक है, तीसरा में क्या करता है, किसी के द्वारा कार्य करा जाता है, कुछ भी हो सकता है, मतलब जिसमें आप बस आपको क्या देखना है, पहचान करने वाली चीज़ें देखनी है। यहाँ पे ने को से के द्वारा अलग से, इसीलिए मैंने देखो, इसीलिए मैंने अलग अलग नहीं लिखा है, मैंने बोला था आपको याद कैसे करना है, कर्ता ने, ठीक है, प्रथमा विभक्ति में, द्वितीय विभक्ति में कर्म को, तृतीय विभक्ति में करण से के द्वारा, चतुर्थी तृतीय विभक्ति में करण से के द्वारा, चतुर्थी में संप्रदान के लिए, पंचमी में आपादान से अलग होने के लिए, षष्ठी में संबंध का के की आदि आ जाता है, कारक चिन्ह आ जाते हैं, सप्तमी में अधिकरण जिसमें मैं प पर की बात हो रही होती है, संबोधन में अहो की बात हो रही होती है, ठीक है। यहाँ पर भी आपको प्रथमा विभक्ति के तीनों वचन देखने हैं, द्वितीय विभक्ति के तीनों वचन देखने हैं। प्रथमा विभक्ति के तीनों वचन में एक राम के द्वारा, दो राम के द्वारा और बहुत सारे राम के द्वारा, ठीक है, राम सॉरी राम ने, ठीक है, राम ने। द्वितीय विभक्ति में राम को हो जाएगा, दो राम को, तृतीय विभक्ति में तीन राम को, ठीक है, कर्म हो रहा होगा।
द्वितीय विभक्ति में कर्म हो रहा है। तृतीय विभक्ति में रामेण में के द्वारा, के द्वारा किसमें आता है? करण, तो इसमें करण में क्या हो जाएगा? तृतीय विभक्ति लग जाती है। चतुर्थी विभक्ति में संप्रदान होता है, संप्रदान में क्या होता है? के लिए होता है। तो देखो एक वचन, द्विवचन, बहुवचन में देखें तो राम के लिए, दो राम के लिए, सब राम के लिए हो गया है, ठीक है। पंचमी विभक्ति देखेंगे तो पंचमी विभक्ति किसमें होता है? अपादान में होता है। अपादान में क्या होता है? से अलग होने के लिए, ठीक है। इसका एग्जाम्पल हम नीचे देखेंगे, अभी बस इतना देख लीजिए क्या क्या कौन कौन से उपयोग होते हैं। पंचमी विभक्ति में रामात हो जाएगा, द्वितीय विभक्ति में रामा रामाभ्याम हो जाएगा, बहुवचन में रामेभ्य हो जाएगा, ठीक है। जो ब्रैकेट में है ये आपको हिंदी में लिखा हुआ मिल जाएगा, इसको लिखने के लिए संस्कृत में आप रेड वाला लिखेंगे, ठीक है। क्या क्या होता है? षष्ठी विभक्ति में जब आप आएंगे तो षष्ठी विभक्ति में क्या होती है? संबंध होता है, संबंध बता रहा होता है, तो राम का संबंध बताएगा, तो राम का के लिए रामस्य हो जाएगा, द्विवचन में दो राम के लिए हो जाएगा रामयो, सब राम के लिए रामा रामाराम हो जाएगा, ठीक है। राम पर सप्तमी विभक्ति में मन क्या हो जाता है? अधिकरण होता है, तो मैं मैं पर, मैं पै पर की बात होती है, तो रामे में राम हो जाएगा, रामियों में दो रामों पर हो जाएगा, रामेश में बहुत सारे राम पे हो गया, और संबोधन में हे राम हे राम हे रामो हो जाता है, ठीक है। तो सिंपल तरीका यही है। अब हम जानते हैं कि क्या क्या चीज़ें होती हैं थोड़ा एग्जाम्पल के द्वारा, ठीक है। कर्ता, कर्म, करण, संप्रदान, अपादान आपको पता है। तो कर्ता में क्या होता है? क्रिया को स्वतंत्र रूप से करने वाला क्या होता है? कर्ता होता है, ठीक है। क्रिया को कर, स्वतंत्र रूप से करने वाला क्या होता है? कर्ता होता है, ठीक है। हाँ, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, जिसमें क्या कर्ता होता है, जैसे राम पुस्तक पढ़ते, राम पुस्तक पढ़ता है, ठीक है। क्रिया से संबंध में कर्ता से सर्वाधिक अभिष्ट को कर्म कहते हैं, जैसे राम पुस्तकम पठते हो जाएगा, ठीक है। करण, करण क्या होता है? क्रिया की सिद्धि में कर्ता के प्रमुख सहायक को करण कहते हैं, जैसे गौरी जलेन मुखम प्रक्षालयति हो जाएगा। संप्रदान क्या होता है? जिसे कुछ किया जाता है या जिसके लिए कोई कार्य किया जाता है, ठीक है। जिसके लिए कार्य संप्रदान में क्या होता है? के लिए कार्य किया जाता है, ठीक है। जैसे वागी से मित्राएं लेखन ददात हो जाता है, ठीक है, संप्रदान कारक हो जाता है। अपादान में क्या होता है? जिसके कोई वस्तु अलग हो रही हो, ठीक है, वह अपादान कारक होता है। वृक्षात पत्राण पतति, जैसे वृक्ष से पत्ते गिरते हैं, ठीक है। अधिकरण में क्या होता है? क्रिया का आधार अधिकरण है। मुनि आसने तिष्ठति, ठीक है, तिष्ठत क्रिया का आसन आधार आसन हो जाएगा, ठीक है। अब एग्जाम्पल देख लेते हैं, आपको सब सातों विभक्ति का एक साथ एग्जाम्पल देखेंगे तो देखो, पहला कर्ता जो हो जाता है राम गच्छति हो जाता है, द्वितीय विभक्ति में विद्यालय हो जाता है, राम विद्यालय गच्छति, तृतीय विभक्ति में राम कार यानेन मतलब कार के द्वारा जाता है, प्रथमा विभक्ति में क्या है? ने, राम ने, राम जाता, राम, राम गच्छति। द्वितीय विभक्ति में राम विद्यालय, राम को विद्यालय को हो जाता है, ठीक है। राम कार यानेन विद्या, ठीक है, राम का, राम कार के द्वारा जाता है, ठीक है। रामा चौथा जो है ज्ञानाय हो जाता है, ज्ञानाय में क्या हो जाता है? क्या हो जाता है? के लिए जा, के लिए हो जाता है, ठीक है। तृतीया में के द्वारा हो जाता है, ठीक है, सॉरी तृतीया में के द्वारा हो जाता है।
और के लिए चतुर्थी में हो जाता है, से अलग, ठीक है, घर से अलग होने के लिए क्या हो जाएगा आपको पंचमी विभक्ति में जाना पड़ेगा। षष्ठी विभक्ति में क्या हो जाएगा, संबंध का के की का हो जाता है, भ्राता आराम से, तो इसमें राम तस्य हो जाएगा, ठीक है, राम पुस्तकेन हस्तेन स्वीकृत्वा, ये सप्तमी विभक्ति में आ जाएगा, ठीक है। तो आशा करता हूँ आपको सभी चीज़ें समझ आएंगी कर्ता कर्म करण संप्रदान अपादान के लिए। एग्जाम्पल और इसके पहचान को मैंने इसलिए पहले बताया क्योंकि आप परीक्षा की दृष्टि से जब भी आप देखेंगे तो आपको यही चीज़ें देखने वाली होती हैं। हालांकि ये चीज़ जो थी आपको पहले बतानी चाहिए थी, परंतु मैंने इसे लास्ट में इसलिए बताया क्योंकि ये चीज़ें थोड़ी बहुत आपको पता होती हैं, ठीक है। बस आपको ये ध्यान रखना होता है, ये मेन चीज़ है, ठीक है। हाँ, तो चलते हैं फिर, आ, कोशिश करता हूँ आपको समझ आया होगा। चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, वीडियो पसंद आया तो लाइक भी जरूर कीजिएगा, दोस्तों तक शेयर भी कीजिएगा। Thank you so much all of you. अगर चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा।